Welcome in RSK Maths Monitor chapter हमारा eleventh exercise 11.4 sum number first करेंगे। एक garden is 90 metre long and 75 metre broad. जैसे आप क्वेश्चन को रीड करते जाए, साथ साथ में आप फिगर ड्रॉ करते जाए, इससे क्वेश्चन में क्लियर हो जाएगा आपको निकालना क्या है। हमने फर्स्ट लाइन रीड की और फर्स्ट लाइन को हमने साथ में ड्रॉ करना है। एक गार्डन है जिसकी लेंथ और ब्रेथ दी है, it means वो रेक्टेंगल की शेप का है। अब ये 90 मीटर लॉन्ग है और 75 मीटर इसकी वाइड दी है, ब्रेथ दी है। और रेक्टेंगल की अपोजिट साइड इक्वल होती है 90 और ये आपके पास 75 होगी। A path 5 metre wide is to be built outside, यानी बाहर की तरफ, एंड अराउंड it, इसके चारों तरफ, बाहर की तरफ और चारों तरफ, यानी हमने एक रास्ता बनाना है, उस रास्ते की इसने लेंथ दी है, इसके चारों तरफ पाथ हमने ड्रॉ किया चारों तरफ ऐसे। अब इस फिगर में आप ऑब्जर्व कर रहे हैं, ये हमारे पास ये भी एक रेक्टेंगल की शेप हो गई। फिगर में आपको दो रेक्टेंगल नज़र आ रही है। अब फर्स्ट जो रेक्टेंगल है उसकी तो हमारे पास लेंथ और ब्रेथ है, लेकिन जो सेकंड रेक्टेंगल है उसकी लेंथ ब्रेथ नहीं है हमारे पास, तो उसकी लेंथ ब्रेथ हम निकालेंगे किसके बेस पे, जो पाथ है, जो रास्ता है, यानी ये 5 मीटर वाइड है, यानी यहाँ से तो पता कि यहाँ से लेकर यहाँ तक हमारे पास 90 मीटर है, 5 मीटर रास्ता इधर बढ़ गया और 5 मीटर यानी 10 मीटर बढ़ गया, 90 में 10 बढ़ गया, तो ये लेंथ हो गई हमारे पास 100 मीटर। सेम इस साइड से यहाँ से ये 75 है, यानी इस सीट तक का आपका 75 है, और यहाँ भी ये 5 मीटर बढ़ गया और यहाँ भी 5 मीटर बढ़ गया, यानी 5 5 10 और 75 ऑलरेडी, तो ये कंप्लीट जो वाइड होगी हमारे पास 85 मीटर। अब हमें निकालना क्या, find the area of path, जो पाथ है उसका एरिया निकालना है। Also find the area of garden in the hectares में एरिया को कन्वर्ट करना है। अब यहाँ से जो पाथ है, पाथ यानी एरिया हमारे पास इसी एरिया को निकालना है। अब अलग से इस पाथ का रास्ता निकालने का हमारे पास कोई फार्मूला नहीं है, हमें सिर्फ इस एरिया की नीड है। अगर हम बिग रेक्टेंगल का एरिया निकाल कर उसमें से जो स्मॉल रेक्टेंगल का एरिया माइनस कर दें तो हमारे पास सिर्फ यही एरिया बच जाएगा। निकालना यानी इसको, इस फिगर को हमने निकालना है तो लास्ट में सिर्फ यही बच जाएगा। निकालना मतलब माइनस करना। तो यहाँ से हम एरिया निकाल लेंगे। इस क्वेश्चन को आप फिगर में ही मेंशन कर ले, फिर उसके अकॉर्डिंग। अब जो बिग रेक्टेंगल उसकी लेंथ है 100 मीटर और ब्रेथ है हमारे पास 85 मीटर।
Area of big rectangle, rectangle की शेप में तो इसको रेक्टेंगल ही लिखे। Area of big rectangle L multiply B, length हमारे पास हंड्रेड मीटर है और ब्रेथ एटी फाइव मीटर है। इसको मल्टीप्लाई करेंगे एटी फाइव वन जा एटी फाइव और टू जीरो को टी जीरो मीटर स्क्वेयर में। अब हमारे पास स्मॉल रेक्टेंगल है या ये हमारे पास गार्डन भी कह सकते हैं, तो उसके लिए लेंथ है नाइन्टी मीटर और ब्रेथ है सेवेंटी फाइव मीटर। तो area of garden, area of garden या आप लिख सकते हैं एरिया ऑफ स्मॉल रेक्टेंगल, क्योंकि स्मॉल रेक्टेंगल है ये। वही लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ होगा यानी नाइन्टी मीटर मल्टीप्लाई सेवेंटी फाइव मीटर। इन दोनों को जब हम मल्टीप्लाई करेंगे रिजल्ट होगा हमारे पास six thousand seven hundred fifty metre square. अब इस पूरा एरिया में से, कंप्लीट एरिया में से ये एरिया की हमें नीड नहीं है, यानी इसको निकालना है, इट मीन्स माइनस करना है। तो एरिया ऑफ पाथ होगा हमारे पास, एरिया ऑफ पाथ जो बिग एरिया है, यानी इसमें से हम इस एरिया को, यानी इस एरिया को निकाल देंगे, या निकालना मतलब माइनस कर देंगे, तो हमारा जो एरिया ऑफ पाथ यानी रिमेनिंग एरिया आ जाएगा। जीरो फाइव फोर्टीन में से सेवन, सेवन और वन, यानी one thousand seven hundred fifty metre square area of path होगा। अब हमारे पास लास्ट पॉइंट है, also find the area of garden in hectares में। इसको हमने हेक्टेयर्स में कन्वर्ट करना है। अब कोई भी स्क्वायर फील्ड है, स्क्वायर फील्ड जिसकी साइड हंड्रेड मीटर हो, तो उसका एरिया हमारे पास क्या होता है, हेक्टेयर। इसको बोलते हैं हेक्टेयर, इस स्पेस को हेक्टेयर में। अब इसका एरिया कैसे निकालेंगे, हंड्रेड मल्टीप्लाई हंड्रेड, तो ये क्या होगा हमारे पास वन टू थ्री फोर, यानी टेन थाउजेंड मीटर स्क्वायर। ये एरिया होता है, यानी इसका एरिया को बोलते हैं वन हेक्टेयर। तो यहाँ से वन एच से डिनोट करते हैं, वन हेक्टेयर के इक्वल होता है। यानी रीज़न ये कि वन हेक्टेयर को हम टेन थाउजेंड मीटर स्क्वायर में लिखेंगे। अब मीटर स्क्वायर को आपने इस मीटर स्क्वायर को हेक्टेयर में कन्वर्ट करना है, यानी मीटर स्क्वायर आपका एज इट इज़, और ये टेन थाउजेंड यहाँ मल्टीप्लाई में था, इधर आएगा तो डिवाइड में, यानी टेन थाउजेंड से डिवाइड करोगे तो वो मीटर स्क्वायर हेक्टेयर में चेंज हो जाएगा। यानी सिक्स थाउजेंड सेवन हंड्रेड फिफ्टी को अगर आप टेन थाउजेंड से डिवाइड करोगे तो यहाँ से ये हेक्टेयर में कन्वर्ट हो जाएगा। जीरो से जीरो कैंसिल आउट। अब यहाँ से one two three, one two three, जितने बाय में जीरो हो उतने ही प्लेस आते हैं आपके पास डेसिमल के। थ्री जीरो हैं तो थ्री प्लेस होंगे डेसिमल के।
वन टू थ्री यानी जीरो, ये हेक्टेयर में इसका कन्वर्ट हो जाएगा। Now question number second, a three metre wide path run outside, outside भी है एंड अराउंड चारों तरफ भी है, रेक्टेंगुलर पार्क। सबसे पहले आप पार्क की फिगर ड्रॉ करें। रेक्टेंगल की शेप का पार्क है, लेंथ गिवन है वन ट्वेंटी फाइव मीटर और ब्रेथ गिवन है सिक्सटी फाइव मीटर। इसके आउटसाइड बाहर की तरफ, बाहर की तरफ एक पाथ है, रास्ता है, तो यहाँ से बाहर की तरफ हमने रास्ता ड्रॉ करना है। इस तरह से आप एक रफ स्केच ड्रॉ कर ले, इससे क्लियर हो जाएगा आपकी आपको निकालना क्या है। ये हमारे पास अब आउटसाइड है तो इट मीन्स आउटसाइड की लेंथ हमारे पास नहीं गिवन। वाइड जो पाथ कितना है थ्री मीटर है, ये थ्री मीटर है, यानी जो आउटसाइड रेक्टेंगल की लेंथ है वो थ्री मीटर इधर से बढ़ गई और थ्री मीटर, यानी ये कंप्लीट लेंथ हमारे पास सिक्सटी फाइव थी, तो ऑलरेडी सॉरी यहाँ से वन ट्वेंटी फाइव, ये वन ट्वेंटी फाइव है और यहाँ से थ्री मीटर इधर से बढ़ गया, थ्री मीटर सिक्स, यानी जो कंप्लीट जो लेंथ होगी वन थर्टी वन मीटर होगी। उसके बाद ये ब्रेथ देखेंगे, यहाँ से यहाँ तक तो ये सिक्सटी फाइव है, थ्री मीटर इधर से बढ़ गया, थ्री मीटर इधर से बढ़ गया, तो सिक्सटी फाइव यानी सेवेंटी वन मीटर हो गया प्लस में। इस तरह से ये जो बिग रेक्टेंगल है उसका एरिया हमारे पास निकाल लेंगे, स्मॉल रेक्टेंगल है उसका एरिया निकाल लेंगे। हमें इस एरिया की नीड है तो इसमें से ये हमें कम करना होगा, माइनस करना होगा, निकालना होगा, तो इसलिए इसको माइनस करके हम रिमेनिंग एरिया निकाल लेंगे। अब area of big rectangle, big rectangle का एरिया, लेंथ है आपके पास वन थर्टी वन मीटर और breadth seventy one metre. Area L multiply B होगा, यानी one thirty one metre multiply seventy one metre, तो इस तरह से nine thousand three hundred one metre square इसकी मल्टीप्लिकेशन का रिजल्ट होगा। सेम हमारे पास एरिया ऑफ जो स्मॉल रेक्टेंगल बनी हुई इसके अंदर, स्मॉल रेक्टेंगल या आप उसको गार्डन भी बोल सकते हैं, पार्क भी बोल सकते हैं। स्मॉल रेक्टेंगल का एरिया वही length multiply breadth, length one twenty five metre और ब्रेथ सिक्सटी फाइव मीटर। इन दोनों को जब मल्टीप्लाई करेंगे eight thousand one hundred twenty five metre metre square में हो जाएगा। अब इस तरह से हमारे पास दोनों रेक्टेंगल्स का एरिया हो गया। अब इस कंप्लीट एरिया में से इसको हम लेस कर देंगे तो ये हमारे पास सिर्फ यही एरिया बच जाएगा। तो area of पाथ, जो रास्ते का एरिया क्या होगा, जो बिग रेक्टेंगल में से हम उस एरिया में से ये एरिया निकाल देंगे तो हमारे पास एरिया बच जाएगा ये। यहाँ से इलेवन में से फाइव सिक्स नाइन सेवन, यहाँ पर हमारे पास टू और यहाँ से वन और वन, तो ये हमारे पास मीटर स्क्वायर के अंदर होगा एरिया ऑफ पाथ। ये आपके सभी क्वेश्चंस एक जैसे ही हैं, सिर्फ यहाँ पे आपको क्लियर देखना पड़ेगा कि आपकी आउटसाइड की साइड दी है या इनसाइड दी है। अब इस क्वेश्चन में देखें, a picture is painted on a cardboard. Cardboard है, कार्डबोर्ड की लेंथ और ब्रेथ दी। सबसे पहले आप कार्डबोर्ड बनाएं, कार्डबोर्ड की लेंथ और ब्रेथ दी है। एट सेंटीमीटर लॉन्ग है और फाइव सेंटीमीटर ये वाइड है। Such that there is a margin, margin होता है अंतर छोड़ते, डिफरेंस छोड़ते थोड़ा सा, ऑफ वन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर का along each of its side, प्रत्येक साइड हमने मार्जिन छोड़ना। अब ये पता कि कार्डबोर्ड पे उसने पेंटिंग ड्रॉ कर रहा है, पेंटिंग तो इसके अंदर ड्रॉ करेगा, यानी इसने मार्जिन छोड़ना है, इसने कुछ एरिया छोड़कर यानी बाउंड्री छोड़ दी इसने। अब यहाँ से क्लियर है कि वो पेंटिंग अंदर कर रहा है, यहाँ पे पेंटिंग कर रहा है, इट मीन्स ये मार्जिन वो छोड़ रहा है, तो हमें इसका एरिया की नीड होगी। जो पेंटेड एरिया है वो निकाल देंगे कंप्लीट एरिया में से, तो हमारे पास जो मार्जिन का एरिया निकाल जाएगा। अब यहाँ से क्लियर है कि जो पिक्चर है वो अंदर साइड बन रही है, तो अंदर की साइड हमारे पास नहीं है, आउटसाइड दी अब की बार हमारे पास, यानी वन पॉइंट फाइव इधर से और one point five, one point five और वन पॉइंट फाइव हमारे पास फाइव यानी थ्री सेंटीमीटर, दोनों तरफ से कुल मिलाकर थ्री सेंटीमीटर मार्जिन आपको छोड़ना पड़ेगा। यानी कंप्लीट तो एट थी, थ्री हमने छोड़ दिया, तो हमने पेंट किया सिर्फ फाइव सेंटीमीटर, जो पेंटिंग की हमने सिर्फ फाइव सेंटीमीटर पे। इसी तरह से यहाँ से कंप्लीट फाइव सेंटीमीटर थी, उसमें से मार्जिन छोड़ दिया, तो हमने पेंटिंग कितने पे की है, सिर्फ टू सेंटीमीटर, जो यहाँ से ये लेंथ है, ये ब्रेथ है, टू सेंटीमीटर पे उसने सिर्फ पेंटिंग की। अब यहाँ से हमारे पास टू रेक्टेंगल्स हो गए, एक बिग रेक्टेंगल और एक स्मॉल रेक्टेंगल। तो एरिया ऑफ बिग रेक्टेंगल, बड़ी रेक्टेंगल का एरिया वही लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ होगा। लेंथ हमारे पास एट सेंटीमीटर, ब्रेथ हमारे पास फाइव सेंटीमीटर, एट फाइव ज़ा फोर्टी सेंटीमीटर स्क्वेयर। ये कंप्लीट कार्डबोर्ड का एरिया हो गया। अब उसमें से जो हमने एरिया पेंट किया है तो उसको हमने निकालना है, बाकी बचा हुआ एरिया होगा मार्जिन का, अंतर का, जो डिस-, इसने डिफरेंस छोड़ा हुआ है, स्पेस छोड़ा हुआ जो। अब एरिया ऑफ स्मॉल रेक्टेंगल, स्मॉल रेक्टेंगल। अब स्मॉल रेक्टेंगल की लेंथ हमारे पास क्या आई, 5 सेंटीमीटर, और ब्रेथ हमारे पास क्या आई, 2 सेंटीमीटर, क्योंकि 3 सेंटीमीटर तो टोटल हमने छोड़ दिया। तो 5 टू ज़ा 10 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये हमें जो पेंट का एरिया है वो 10 सेंटीमीटर है, बाकी जो स्पेस बच गया वो मार्जिन है। तो area of margin of margin जो चारों तरफ स्पेस है वो मार्जिन कहलाएगा इसमें। अब 40 सेंटीमीटर एरिया था, उसमें पेंट किया उसने 10 सेंटीमीटर स्क्वायर में, बाकी बचा हुआ हमारे पास मार्जिन होगा यानी शेष रिमेनिंग। तो 0 और 30 यानी 30 सेंटीमीटर स्क्वायर जो मार्जिन होगा, स्पेस होगा च-, पेंटिंग के चारों तरफ। This is the question number third. Dear students, if you like our video then like and share the video.